हेलो दोस्त, आज करेंगे सेवनटीन्थ चैप्टर PEDAGOGY का DSSSB के लिए। सोलह चैप्टर कर चुके हैं, इसलिए लगातार सोलह चैप्टर्स के नोट्स बना लो। आज के इस चैप्टर में RTE act 2009 करेंगे। इसको शिक्षा का अधिकार अधिनियम भी कहा जाता है और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में से एक है। चाहे CTET हो, चाहे DSSSB हो, कोई भी टीचिंग का एग्जाम हो, ये कुछ जो मेन मेन टॉपिक होते हैं ना, उनके अंदर काउंट होता है। तो हमेशा की तरह तीन मिनट चार मिनट देख के वीडियो को स्किप नहीं करना है, क्योंकि पूरी वीडियो लोडेड है एक एक नंबर से, यानी कि एक एक लाइन के अंदर एक एक नंबर छुपा हुआ है। तो बहुत सारे मार्क्स इस वीडियो के अंदर हम जो है लेकर चलेंगे। तो दोस्त शुरू करते हैं आज की वीडियो को। viplav singh नाम है मेरा। In this video we will discuss about what is right to education act, what is RTE act, शिक्षा के अधिकार अधिनियम दो हज़ार नौ के मुख्य उद्देश्य विशेषताएं क्या हैं, और हम जानेंगे कि ये शिक्षा का अधिकार अधिनियम क्या है, जिससे आपको बहुत सारे नंबर मिल सके टीचिंग के एग्जाम्स में। तो चलिए दोस्तों अपने सेवनटीन्थ चैप्टर को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। शिक्षा का अधिकार अधिनियम, इसके नाम से ही आप समझ गए होंगे कि दरअसल हमारे संविधान के अंदर छियासीवें संशोधन के तहत ये कहा गया कि शिक्षा देनी चाहिए कैसी, अनिवार्य और मुफ्त, यानी कि हर एक को शिक्षा मिलनी चाहिए और फ्री में शिक्षा मिलनी चाहिए। इसी को मेक श्योर करने के लिए जो है एक नियम बनाया, छह से चौदह साल तक की आयु के हर बच्चे को प्राथमिक शिक्षा पूरी होने तक अपने घर के पास स्कूल में मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार है। और सरकारी मदद पाने वाले निजी स्कूलों को, यानी कि जो प्राइवेट स्कूल है उनको भी, जो कमज़ोर वर्ग के पिछड़े तबके के स्टूडेंट है, पच्चीस फीसदियों को अपने स्कूल के अंदर एडमिशन देना पड़ेगा। और जो ये प्राइवेट स्कूल हैं उनको छोड़कर जितने बाकी स्कूल हैं उनका प्रबंधन कमेटियों द्वारा किया जाएगा, जिसके पिछहत्तर फीसदी सदस्य छात्रों के माता-पिता और पालक होंगे। सरकारी स्कूलों को छोड़कर सभी स्कूलों को तीन साल के भीतर तय नियम मानने पड़ेंगे, वरना उन्हें बंद कर दिया जाएगा। यानी कि एजुकेशन सिस्टम में किसी भी बच्चे के घर के आसपास वाले स्कूल में बच्चे को एडमिशन देना पड़ेगा, फ्री में एडमिशन देना पड़ेगा। छः से चौदह साल के बच्चों के लिए छियासीवें संशोधन के तहत ये कहा गया। और जो प्राइवेट स्कूल है उन पर भी लगाम कस दी गई। ये तो थी मोटी-मोटी बातें, अब छोटी-छोटी बातों के ऊपर चलते हैं। देखिए, अगर आपसे पूछे शिक्षा का अधिकार अधिनियम कौन से अनुच्छेद में वर्णित है, तो इक्कीसवें अनुच्छेद में वर्णित है। कौन से संवैधानिक संशोधन के तहत आया था? छियासीवें में। कितने वर्ष की आयु? छह से चौदह वर्ष की आयु। प्राइवेट स्कूल में गरीब तबके के कितने बच्चों को एडमिशन मिलेगा? पच्चीस फीसदियों को मिलेगा। तीन साल के अंदर अगर ये नियम नहीं माने तो उनको जो है बंद कर दिया जाएगा स्कूल्स को। 2002 से पहले ये अनुच्छेद 45 ए में था, यानी कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व में। 6 से 14 वर्ष तक के सभी बालकों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का प्रबंध राज्य का कर्तव्य था, लेकिन छियासीवें संशोधन के द्वारा इसे 21 ए में कर दिया गया, यानी कि पहले ये 2002 से पहले 45 में था, अनुच्छेद आर्टिकल 45 में, लेकिन जब एंड अमेंडमेंट हुआ छियासीवां तो इसको 21 ए में कर दिया और इसे शिक्षा का मौलिक अधिकार बना दिया। याद रखना, शिक्षा का मौलिक अधिकार बना दिया, जिसमें 6 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान है। संसद में ये 4 अगस्त 2009 को आया था और प्रारंभिक शिक्षा 1 से 8 तक को मौलिक अधिकार बना दिया गया कि हर एक बच्चे को इतनी शिक्षा देनी पड़ेगी। निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा अधिनियम 2009 1 अप्रैल 2000 से अधिनियम पूरे देश में लागू हो गया। एक ये क्वेश्चन देख लो, यहाँ पर एक नंबर पूरा पक्का करो। ये क्वेश्चन आया है कई बार, कई बार ये आया है कि ये लागू कब हुआ। अब देखिए, कोई भी चीज़ बनती है वो एकदम से लागू थोड़ी होती है, टाइम लगता है लागू होने में। तो याद रखना कि जब भी आपसे पूछा जाए कि ये लागू कब हुआ, लागू, तो ये लागू हुआ 1 अप्रैल 2010 से। याद रखना, एक साल लग गया था, 1 अप्रैल 2010 से लागू हुआ। और ये मेक श्योर क्या करता है, देखिए ये मेक श्योर करता है कि प्रत्येक बालक को गुणवत्तापूर्वक यानी कि बहुत अच्छी क्वालिटी की एजुकेशन मिलनी चाहिए, जिससे सिर्फ बच्चे का ही भला नहीं होगा, समाज का भी भला होगा। क्यों? क्योंकि समाज के हर एक आदमी को आप एजुकेशन दे देंगे, हर एक आदमी एजुकेटेड हो गया तो समाज अच्छा कब होगा? जब समाज का प्रत्येक आदमी एजुकेटेड होगा। तो इसीलिए सिर्फ हर एक आदमी को फ़ायदा पहुंचाने के लिए नहीं, समाज को फ़ायदा पहुंचाने के लिए भी ये काफ़ी ज़रूरी हो गया था। अब ये था तो बहुत अच्छा स्टेप। इसकी विशेषताएं अब देखते हैं एक एक करके। इसकी विशेषताओं को मैंने 13-14 विशेषताओं में बांटा है, यानी कि ये वो विशेषताएं हैं जहां से क्वेश्चन बने हैं आज तक हिस्ट्री में, DSSSB, CTET, KVS, UP TET, REET, हर किसी एग्जाम में। पहली देखते हैं विशेषता क्या है इसकी। देखो, इसकी पहली विशेषता है कि कितने साल के उम्र के लोगों के लिए, 6 से 14 वर्ष के आयु के बच्चों के लिए free and compulsory education. Classes की बात करें तो पहली से 8वीं तक की शिक्षा प्राथमिक शिक्षा के रूप में परिभाषित है। याद रखना, आपसे पूछा जाएगा कि शिक्षा के अधिकार अधिनियम 2009 में ये जो प्राथमिक शिक्षा देने की बात की गई है कौन सी से कौन सी तक है? 6 से 14, यानी कि 1 से 8, पहली से 8वीं तक।
तीसरा पॉइंट देखो, प्राथमिक शिक्षा खत्म होने से पहले किसी भी बच्चे को रोका नहीं जाएगा, यानी कि बच्चे को फेल नहीं किया जाएगा, बच्चे को निकाला नहीं जाएगा और उसे कोई भी बोर्ड की परीक्षा पास करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप पहले देखते थे कि दसवीं में बोर्ड हो गया, आठवीं में भी बोर्ड होता था हमारे पापा के टाइम में। तो एक चीज़ आपने देखी कि ये बोर्ड का सिस्टम ख़त्म कर दिया लगभग, यानी कि आठवीं आठवीं तक कोई भी दिक्कत नहीं रहेगी। यानी कि अगर टीचर स्टूडेंट को ये भी बोल दे कि बेटा अगर तूने शरारत की तो नाम काट दूंगा, तो बच्चे बोलते हैं गुरुजी क्यों मजाक कर रहे हो। आजकल ये हालत हो गई है। क्यों? क्योंकि इस अधिकार ने बिल्कुल बच्चों को ये दे दिया कि आप कुछ भी करो आपका नाम नहीं काटा जाएगा। तो पहली से आठवीं तक के बच्चों का नाम नहीं काट सकते आप, और ना ही उन्हें कोई ऐसी बोर्ड की परीक्षा या कोई पेपर पास करने का डंडा दिया जाएगा। बिल्कुल उनके लिए फ्री में लगभग सर्टिफिकेट देने की बात है यहाँ पर। ऐसा बच्चा जिसकी उम्र छः साल से ऊपर है, जो किसी स्कूल में दाखिल दाखिल नहीं है अथवा है भी, तो अपनी प्राथमिक शिक्षा पूरी नहीं कर पाया या पाई है, तब उसे उसकी उम्र के लायक उचित कक्षा में प्रवेश दिया जाएगा, बशर्ते कि सीधे से दाखिला लेने वाले बच्चों के समकक्ष आने के लिए उसे प्रस्तावित समय समय के भीतर ट्रेनिंग दी जानी होगी। जो प्रस्तावित हो। प्राथमिक शिक्षा हेतु दाखिला लेने वाला या लेने वाली बच्ची को चौदह साल की उम्र के बाद भी प्राथमिक शिक्षा के पूरे होने तक मुफ्त शिक्षा प्रदान की जाएगी। मान लो पाँच या छः साल का बच्चा पहली क्लास में आता है, मान लो कोई बच्चा नौ साल का हो चुका है और उसने अब तक एडमिशन नहीं लिया है कहीं पर भी, उसने शिक्षा नहीं ली है, तो जब वो बच्चा जाएगा तो उसे डायरेक्ट, मान लो नौ साल का बच्चा आ गया तो डायरेक्ट आप उसे थर्ड क्लास में एंट्री देंगे। ऐसा नहीं होगा कि आप उसको पहली क्लास में एंट्री देंगे, डायरेक्ट आप उसकी उम्र के हिसाब से एंट्री दे दोगे। अब सवाल यहाँ पर यह उठता है कि वो बच्चा जो डायरेक्ट तीसरी में एंट्री लेगा उसे पहली और दूसरी क्लास की चीज़ें तो पता ही नहीं, तो उसका भार टीचर के ऊपर डाल दिया कि चाहे कुछ भी हो भाई हम उसको उसके बराबर रखेंगे। अब ये बात बिल्कुल भी जो है उन्होंने ध्यान में नहीं रखी कि उसको फर्स्ट में रखा जाए, नहीं सीधा थर्ड में, और टीचर के ऊपर ही ये डाल दिया कि उसे ट्रेनिंग दो, उसे अलग से पढ़ाओ, उसके लिए अलग से काम करो ताकि बच्चा दूसरे बच्चों के बराबर आ जाए। ये वहां कहते हैं ना, ये चीज़ें पन्नों पर अच्छी लगती है लेकिन रियल लाइफ में जब इम्प्लीमेंट इम्प्लीमेंटेशन का टाइम आता है ना तो बहुत दिक्कत हो जाती है। खैर कोई बात नहीं। अगला पॉइंट देखो, पांचवा। पांचवा पॉइंट ये है कि जब भी बच्चे को एडमिशन दिया जाएगा तो उसकी जो एज डिसाइड होगी, ये यानी कि कोई आया एडमिशन लेने बच्चा तो उसकी उम्र कितनी है ये पता करने के लिए प्रमाण पत्र देखने होते हैं। तो उम्र का निर्धारण।
जन्म के प्रमाण पत्र, विवाह पंजीकरण, यानी कि कोई भी कागज कागज लाना पड़ेगा, उसके आधार पर जन्म का निर्धारण होगा कि ये कब पैदा हुआ था। अगर कोई प्रमाण पत्र भी नहीं है तब भी उसे एडमिशन मिलेगा। तो ये पांचवा पॉइंट ये कहता है कि कोई बच्चा एडमिशन कराने आ गया और उसके पास उसकी उम्र का प्रमाण पत्र भी कुछ नहीं है, ना उसकी माँ बाप की साइड से ना उसकी तरफ से कुछ भी नहीं है, तब भी आप उसे एडमिशन दोगे। प्रमाण पत्र नहीं होने की स्थिति में भी बच्चे को दाखिला लेने से वंचित नहीं किया जा सकता, यानी कि दाखिला मिलेगा ही मिलेगा और उसे फेल भी नहीं कर सकते। पांचवा ये है। छठा देखो पॉइंट, प्राथमिक शिक्षा पूरा करने वाला छात्र को एक प्रमाण पत्र दिया जाएगा, यानी कि जब प्राथमिक शिक्षा यानी कि पहली से आठवीं तक क्लास वो कर लेगा तो उसे एक प्रमाण पत्र भी मिलेगा। एक निश्चित शिक्षक छात्र अनुपात की सिफारिश की गई इसमें। इसमें यह कहा गया, देखो यहां पर तो मैं बैठा हूं, इधर देखो, यह कहा गया कि जो प्राइमरी स्कूल है यानी कि पहली से पांचवीं तक के, वहां पर तीस बच्चों पर एक टीचर होगा, लेकिन उससे आगे पैंतीस बच्चों पर एक टीचर हो सकता है। लेकिन प्राइमरी तक तीस बच्चों पर एक टीचर की बात की। क्यों? क्योंकि ज़्यादा बच्चों को एक टीचर संभाल नहीं सकता। एक तो हर एक बच्चे को व्यक्तिगत रूप से भी पढ़ाना है और सब बच्चों को सामूहिक रूप से भी पढ़ाना है। सामूहिक रूप से तो पढ़ा लेगा चाहे कितने ही बच्चे हों, लेकिन बच्चे जब बहुत ज़्यादा हो जाएंगे तो उनको व्यक्तिगत रूप से ध्यान देने में दिक्कत आएगी टीचर को, थोड़ा सा टाइम होगा कितने बच्चों को व्यक्तिगत रूप से देखे। तो जितने कम स्टूडेंट होंगे क्लास में उतना अच्छा। तो एक निश्चित शिक्षक छात्र अनुपात की सिफारिश की। जम्मू कश्मीर को छोड़कर समूचे देश में यह लागू होगा, ठीक है, ये जब उस टाइम पे था। आर्थिक रूप से कमजोर समुदाय के लिए सभी निजी स्कूलों में कक्षा एक में दाखिला लेने के लिए पच्चीस फीसदी का आरक्षण, यानी कि जितने भी ये प्राइवेट स्कूल हैं जहाँ पर मोटी पार्टियों के बच्चे पढ़ते हैं, उनको सरकार ने बाध्य किया कि आपके स्कूल में पहली क्लास में पच्चीस परसेंट बच्चे ऐसे होने चाहिए जो वंचित पृष्ठभूमि से, ताकि उनको भी ऐसा ना लगे कि शिक्षा के अंदर भी डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, ठीक है। शिक्षा की गुणवत्ता में अनिवार्य सुधार, यानी कि जो क्वालिटी ऑफ एजुकेशन है उसकी गुणवत्ता में सुधार करने की बात की गई। अच्छे अच्छे टीचर की रिक्रूटमेंट की बात की गई, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा है। खैर कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं। स्कूल शिक्षक को पांच वर्षों के भीतर समुचित व्यावसायिक डिग्री प्राप्त कर लेना होगा, अन्यथा उसकी नौकरी चली जाएगी। यानी कि जो स्कूल के शिक्षक हैं उसे पांच साल के भीतर व्यावसायिक डिग्री प्राप्त, ये देखो उस टाइम पर जो सिलेक्शन प्रोसेस था ना दोस्तों, वो था कुछ अलग। उस टाइम पर रिटन टेस्ट होता था, उसके बाद इंटरव्यू भी होते थे, लेकिन आजकल ऐसा कुछ नहीं है, एमसीक्यू हो गए हैं और फॉर्म भी नहीं निकलते। तो ये पॉइंट उस टाइम के लिए ज़रूरी था टीचर लगने के कैंडिडेट्स के लिए, तो इसको आप देखो ना देखो कोई ज़रूरी नहीं। स्कूल का बुनियादी ढांचा जहां एक समस्या है, तीन वर्षों के भीतर सुधारा जाए, अन्यथा उसकी मान्यता रद्द कर दी जाएगी। यानी कि मान लो किसी ने स्कूल खोल लिया, कोई प्राइवेट स्कूल है, और बच्चों को वहाँ पर कोई दिक्कत आ रही है और उसकी शिकायत हो गई कि देखो इस स्कूल में ये दिक्कत है, तो उसने तीन साल के अंदर अगर उस दिक्कत को सॉल्व नहीं किया तो उसकी मान्यता कट कर दी जाएगी कि भाई स्कूल को करो बंद और इसमें रहने लग जाओ स्कूल में, अब किसी काम का नहीं है ये। तो तीन साल के अंदर अगर मान लो कोई प्राइवेट स्कूल है, वो कमज़ोर समुदाय के बच्चों को दाखिला नहीं देता, भगा देता उन्हें, उनकी कंप्लेंट कर दो, तीन साल के अंदर बंद कर देंगे उनको। तो ये बहुत अच्छे कुछ कदम थे। तेरहवां देखो, वित्तीय बोझ सरकार तथा केंद्र सरकार के बीच पचपन पैंतालीस के अनुपात में साझा किया जाएगा। देखो ये शिक्षा था, ये पहले मैंने बताया था ना पैंतालीस आर्टिकल में, और ये राज्य के ऊपर बोझ था, लेकिन अब ये इक्कीस ए में कर दिया। तो ये जो बोझ है यानी कि शिक्षा के ऊपर जितना भी खर्च होगा कहीं पर भी, मान लो आप हरियाणा में हैं, आप यूपी में हैं, कहीं पर भी हैं, तो आपके ऊपर जितना भी शिक्षा के ऊपर खर्च हो रहा है उसमें पचपन और पैंतालीस का रेशियो है। कितने का? पचपन पैंतालीस का रेशियो। वित्तीय बोझ राज्य सरकार और केंद्र सरकार के पचपन पैंतालीस के अनुपात में साझा किया गया है। तो इससे बहुत फायदा भी हुआ है। तो दोस्त आज की इस वीडियो में हमने देखा कि शिक्षा का अधिकार अधिनियम है क्या। पहले तो हमने इसको फोरी फोरी नज़र में देखा, जिससे आप थोड़ा सा जो है अपना पॉइंट ऑफ व्यू बना सके कि आखिरकार था क्या, था क्या ये। दो हज़ार नौ से पहले बहुत सारे बच्चों को एजुकेशन मिल नहीं रही थी, ठीक है, बहुत सारे ड्रॉप आउट हो रहे थे, तो बहुत ज़रूरी हो गया था कि हर एक बच्चे को एजुकेट करना, तभी समाज के अंदर फ़र्क आता है। एजुकेशन जितनी ज़्यादा फैलेगी उतने ज़्यादा आदमी अवेयर होंगे, उतने ज़्यादा जो है नज़रिया लोगों का बदलेगा। तो ये काफ़ी इम्पोर्टेंट था। फिर हमने देखा इसके आर्टिकल वगैरह कैसे क्या बना, लागू दो हज़ार दस को हुआ, छियासीवें संशोधन के द्वारा बना था, ठीक है। फिर मैंने आपको इसकी जो मेन मेन तेरह विशेषताएं थी, उद्देश्य थे, वो मैंने आपको बताए। तो अब दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो एक काम आपको ईमानदारी से करना है, और वो क्या, वो ये कि इस वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों तक शेयर करना है और नेक्स्ट वीडियो का वेट करना है। सत्रह चैप्टर कर चुके हैं, अठारहवां चैप्टर काफ़ी जल्दी आप लोगों के सामने लेकर हाजिर होने वाला हूं। तो आग की तरह इस वीडियो को फैला दो। नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूं, टेक केयर।